सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाएं स्वस्त निरोगी जीवन जीने के लिए सबसे पहले टिप्स पाएं नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सब का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल हिल्दी लाइप टिप्स में दोस्तों साफ और चमकदार त्वचा एक वेक्ति की सुन्दर्टा के मुख्य तत्तों में से एक हैं स्वस्त और चमकदार त्वचा आपको सुन्दर्टा का एहसास दिलाता है आपकी त्वचा का रख रखाव और आपकी जीवन से लिए आपकी त्वचा के स्वास्ते को दर्साता है तनाव, नींद की कमी, खराब डाइट, प्रदूशन, सूर्य की पैराव बैगनी, किर्नों से नुक्षान, अत्यदिक धुम्रपान और सरापीना कुछ ऐसे प्रमुक कारक जो आपकी त्वचा की चमक को छीन लेते हैं बाजार में त्वचा के सौंदर्य को निखारन के लिए हजारों उत्पाद मौझूद हैं जो आपको साफ और चमकदार त्वचा देने का वादा करते हैं लेकिन इन महगे उत्पादों के वज़ाए आप इन आसान गरेलू उपायों की मदद से ब्यूटिफुल एंड ग्लोइंग स्किन पा सकते हैं तो चलिए देखते हैं इन उपायों को पहला उपाय है निम्बू निम्बू तवचा के चमक को निखारने के लिए सबसे अच्छी समागरी मानी जाती है निम्बू में मौजूद सैट्रीक ऐसी तवचा को साफ रखने में मदद करता है और इसमें उपस्तित विटेमिन सी डाक स्पोर्स को कम करने में मदद करता है ताजा निचोड़ा हुआ निम्बू कारस अपने पूरे चहरे और गर्दन पर लगाए इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दे और फिर गुन्बुने पानी से धोले इसके बाद अपनी तवचा को नरम और मस्चराइस करने के लिए खीरे के स्लाइस को रगड़े ऐसा रोज या हर दूसरे दिन करे तूसरा उपाई है ऐलोवेरा तुचा के लिए ऐलोवेरा के कई फाइदे हैं इसमें एंटि बैक्टेरियल गुन होते हैं जो मुहासे पैदा करने वाले बैक्टेरिया को मारते हैं और मुहासों के दाग ठीक करने में मदद करते हैं या एक बैतरीन प्राकिर्टिक स्किन मॉस्चराइजर भी है ऐलोवेरा की पत्तियों से जल को निकालें या अगर ऐलोवेरा का पौधा ना हो तो किसी भी अच्छी कंपनी का ऐलोवेरा जल खरी लिए फिर एलोवेरा को रोई की मदद से चहरे पर लगाए इसे लगबग आदे गंटे के लिए सूपने दे और फिर इसे गुंगोने पानी से धोले तीसरा उपाई है मिल्क क्रीम भारत में पीडियों से महिलाएं चमकते चहरे के लिए दूद की मलाई का इस्तमाल करती आ रही है जब बाजार में कोई ब्यूटी एसकिन के प्रोड़क्ट्स नहीं थे तो महिलाओं ने चमकती तवचा पाने के लिए मिल्क क्रीम का इस्तमाल किया इस से सुंदरे बढ़ाने वाले घटक के रूप में जाना जाता है इसका कारण यह है कि इसमें लैक्टिक एसिड होता है जो तवचा को भीतर से मॉस्चराइज रखता है सुंद को तवचा से रूखा पर होता है और सुखी और रूखी तवचा पर दूद की मलाई लगाने से यह तवचा को पोशन और प्राकिर्टिक चमक देता है इस उपाई को करने के लिए आप एक कटोरे में आदा कफ ताजा दूद क्रीम और गुलाब जल की कुछ पूंदे को अच्छी तरह मिलाएं फिर इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगाएं और सरकुलर मोशन में मसाज करें फिर इसे 20 मिनट के लिए छोड़ दें और गुलाब ने पानी से धोलें स्वस्थ और चमकदार चेहरे के लिए इस उपाई को रोज रात में सोने से पहले जरूर करें अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें